नमस्कार, आज सुबह का अक्वार पढ़के अकल समाचार्स देख करके बड़ा अच्छा लगा कि हमारे देश के मुख्ध चीफ एलेक्शन कमिश्टर माने निये प्रधामंत्री नेंदर मोदी जी हो गए है उन्होंने आज वर्ष दो हजार चौविस के लोक सभाओं के चुनाव किते थी निर्धारित करती उन्हें कहा है कि चुनाव में चार सौ दिन बचे हुए है ये कार जहां तक हमें थोड़ा बहुत ग्यान है और शैद आप भी इस बात को मानेंगे कि इस तरह चुनाव के गोशित करने का अधिकार सिर्फ CEC का है और अगर कोई और जिथी गोशित करता है तो निशित तोड़त पे वो लोकतंत्र की हत्या कर रहा है हमारे जो विपक्ष है वो बहुत कमजूर है और या तो उनके प्रवक्ताओं को ग्यान नहीं है कभी ऐसे मुद्ध वो जो मुद्ध उठाना चाहती है भाजपा उसमें अटक जाते हैं बटक जाते हैं और लटक जाते हैं घिर जाते हैं किसी प्रवक्ता नहीं पूछा कि मानिनी बढ़ान मंत्री सी इसी कब से बन गए हैं उन्होंने चुनाओं की तिठी कैसे घोशित कर दी है ये तो कह सकते हैं मानिनी मुद्ध जी कि मेरा कारकाल इस लोग सवा कारकाल फला तिठी को समत हो रहा है उसके पहले चुनाओं होने हैं लेकिन मुद्ध जी का जो ब्यान आया है वो ये है कि चुनाओं में 400 दिन रह गए हैं यानि कि उन्होंने चुनाओं की तिठी न्यू कि उनका बंधक है और उनके प्रभाव से ठिथी गोशित होती है अलग कि हो तो यही रहा है लगातार जैसे गुज्ञात के लेक्षन देखा कि किस तरह से अलग किया गया हिमाचल से और भी लगातार बाते आती हैं जिससे इस पश्च हो जाता है लेकिन प्रदाम मत्रीजी के मुथ से सविकार करने एक तरह से कि CEC पे उनका पुरे कंट्रोल है और वो स्टेश्योरी बाडी नहीं है वो एक बंधक पार्टी है अखलेश यादा भी एक टो नोटिस दे दिया CEC ने CEC चाहती है कि उनको भी कंटेंप्ट का अधिकार मिले अब मानना चलाने का अधिकार मिले जैसे ऑनेबल है गोर्ट्स को है जब भी आप जन तक एλοख और मेरी बिरायी है कि अधालतों को भी अब मानना चला अगर किसी कोई है तो आभ मानना नहीं उनी चाहिए। अगर किसी कोई अपने विचार दे रहा है किस मुद्धे पे किस जज्ज्मेंट पे तो को भाप मानना नहीं होनी चाहिए जबतक को बहुत जज़ाद बच्तवी दिना की जाए तब गभबाना समानता चलती भी नहीं है और चल दिमिन चाहिए लेकिन वो अधिकार चाहता है CEC क्यों ताकि रूलिंग पार्टी जो चाहे उन पर द्वाव डाल के कार करा ले लेकिन कोई विपक्षे बोले तो निश्यतोर पर उसके ये सदाके दे जाए तो मुदी जीर ने लगवग इस परष कर दिया है कि वो चीफ एलक्षन कमिश्र बन गहें इस दीश के तुहिए नहीं कि समान्ता हर देश म्तरी को होता है और प्यो में की क्या थेकारी हई उनके पाफ्रा लगीद्टे है और उसी को लोग की पढ़के मोलते हैं और को अच्छे होश्यार होते हैं इंद्रा जीए से या तो अच्छे क्षा एसार। बदुलिय में जयासा, तंडवत जयासा, जत्वाल मलिक जयासे, तो याद करके, कट्धस करके बोल देते हैं, लेकिन समानता जो प्रिदामत्री होते हैं, वो लिखा होए पड़ते हैं, और इस तरह के अधिकारी उनके अप्यों में हैं, जो उनको बार बार गल्थ चीज के देते हैं, जैसे शाम परशाद मकरजी का इंगलेंड में मृत्य होना, जैसे सिकंदर का पट्टा तकाना, पाट्ली पुत्ता काना, जैसे वो क्या था वो, आसाम में जाकर के, जूस निकालना नाइडगल का, और वो बात जिसको राजी, राहूल गांदी ये के मूँ से क आलो वाली बात, तो ऐसे मांदी प्रधान मंत्री को अपने प्यमो या अपने जो भी उनके बाशार, जैसे उनके वक्ते हम लिखके देते हैं, उनमें सुधार करना चाहिए, और अगर उस उफ्ता ही ये बात कह रहे हैं, तो उन्हें सोचना पड़ेगा कि ये लोग तंतर नग पर सीथ हमला है, विपक्षे ही तो बिलकुर मूर्ख है विप्रवक्त जो है, उनके उनके कुछ नहीं आता, आज तक किसी ने जै शाह पर सवाल उठाया, आज तक कि दिने महिश शाहा पर सवाल उठाया, का महिश शाह कहां चला गया हो, जब भी चाहते हैं, एंकर्स क प्रवक्ता नहीं कर रहे हैं या नहीं कर पार चलिए नहीं सी भारत को मुबारब को